तो एक और दिन पुरी का और उसके बाद कल है हमारा आखिरी दिन। तो ये देखिए, आज की मस्ती आपको दिखा रही हूँ। कल हम करेंगे एक बार फिर से जगन्नाथ जी के दर्शन। उससे पहले आपको एक बहुत ही प्यारा चीज़ दिखाती हूँ। ये देखिए, ये है यहाँ का गोल्डन बीच। जी हाँ, पुरी का गोल्डन बीच। अब आप ये सोच रहे होंगे कि गोल्डन बीच इसका नाम क्यों दिया गया है, तो चलो भाई आपको ये भी बताती हूँ। इस साइड है नॉर्मल और उस साइड है गोल्डन बीच, जो कि विदेशियों के लिए है। तो यहाँ पे विदेशी आते हैं, इसीलिए यहाँ पे टिकट लगा हुआ है। अगर आप अंदर जाना चाहते हो तो आपको पचास का और बीस का टिकट लगेगा, तभी आप अंदर जा सकते हो। अदरवाइज़ आपका यहाँ पे प्रोहिबिटेड है अंदर जाना, मतलब कि अंदर आप नहीं जा सकते हो। तो हमें हमें बहुत क्यूरियोसिटी हो रही थी देखने की ये गोल्डन बीच है क्या, तो इसीलिए हम यहाँ आ गए। तो हमने हम अंदर नहीं गए क्योंकि ऐसा कुछ खास लगा नहीं, बट हाँ भाई था खास। अंदर में बहुत सारे सारी चीज़ें बनी हुई हैं जो कि आप अंदर जाके देख सकते हो। तो अगर आपको भी गोल्डन बीच जाना है तो आप आगे जाकर टिकट ले सकते हो। एक पचास का है और एक बीस का है। इसके बाद हम शाम में निकले एक बार घूमने के लिए और उसके बाद सीधा सुबह में सबसे पहले मैं चार बजे पहुंच गई मंदिर। बाकी सब लोग घर में सोए हुए हैं, सॉरी रूम में सोए हुए हैं और मैं पहुंच गई अकेली मंदिर जगन्नाथ जी के दर्शन करने के लिए। अगर आपको भीड़ पसंद है तो आप कार्तिक महीने में आओ, क्योंकि ये देखो सुबह चार बजे का ये भीड़ है। ऐसा भीड़ ऐसा भीड़ जो देखते बनेगा। ये तो फ्रंट का भीड़ मैं दिखा रही हूँ, अगर आप लाइन की भीड़ देखोगे तो बस देखते ही रह जाओगे। और इसके बाद आ गया हमारा दूसरा दिन, जबकि हम बहुत मायूसी से कहना पड़ रहा है हमें बाय बाय पुरी। तो आज है हमारा ये आखिरी दिन। आज भी हमने सुबह सुबह थोड़ी मस्ती कर ही ली थी और समंदर में नहा ही लिया था, बट अब जाना पड़ रहा है घर पे, तो थोड़ा मन तो उदास है ही, बट ठीक है नेक्स्ट ईयर फिर से। तो चलो ये देखो पुरी की के रोड और साइड सीन्स को दिखाते हुए चलती हूँ हम। एक बार फिर से चलते हैं हम। ये देखिए ये पूरा सीन। तो आपको पुरी का ट्रिप कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर बताना। और ये देखो ये हम स्टेशन पहुंचते के साथ यहाँ पे मिल गया हमें एक बहुत ही प्यारा कान्हा जी का विग्रह, जो मुझे दिखाना तो आप लोगों को दिखाना तो बनता था, तो ये मैंने दिखाया। और ये देखो ये पूरा चारों तरफ टेंट बनाया हुआ है, वही टेंट जो बड़े-बड़े जब बाबा लोग आते हैं ना, और या फिर बहुत बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज़ आते हैं कहीं पे, तो लगाया जाता है जो टेम्प्रोरी वाटरप्रूफ टेंट वही लगा हुआ है, क्योंकि चारों तरफ अभी पुरी का बन रहा है स्टेशन, पूरा तोड़-फोड़ मचा हुआ है। और बीच में ये बहुत ही प्यारा सा व्यू आ रहा था, तो मुझे लगा आप लोगों को दिखाना तो बनता है।
और ये देखिए, इस बार का सीट बहुत ही बेकार मिला है, मिडिल सीट और अपर सीट। तो ये देखिए, सीवी तो अपर सीट में है, बाबू को मैंने मिडिल मिडिल सीट में सुला दिया है। और तीसरा जो सीट है हमारा, वो दो बॉगी छोड़कर हमें मिला है, जहाँ पे उसके पापा सोए हुए हैं, तो बिल्कुल भी मन नहीं लग रहा। तो इसलिए देखो, bye bye, thank you so much for watching.